करनी का फल। प्राचीन भारत में कई बार लोग पक्षियों के आवागमन के लिए घर के आसपास दानों से भरकर टोकरियाँ लटका रखते थे। राजा के कोषाध्यक्ष के रसोइये ने भी ऐसा कर रखा था। उन्हीं टोकरियों में से एक में एक कबूतर ने डेरा जमा रखा था, जो रात भर तो उसमें रहता, फिर शाम ढलते ही वापस अपनी टोकरी में लौट आता। एक दिन एक कौवा भी वहाँ के रसोई घर से आती हुए पकते मांस आदि की खुशबू से आकर्षित हो कबूतर की टोकरी में आ बैठा और प्रेम पूर्वक वार्तालाप करने लगा। कौवे की चिकनी चुपड़ी बातों में आकर कबूतर ने उसे आतिथ्य प्रदान किया, किंतु यह चेतावनी भी दी कि रसोई घर से उन्हें कुछ भी नहीं चुराना है। रसोइये ने जब उन दोनों पक्षियों को साथ साथ देखा तो तत्काल उन्होंने कौवे के लिए भी एक टोकरी कबूतर की टोकरी के पास लटका दी, यह सोचते हुए कि ऐसा करने से दोनों मित्रों को बातचीत करते रहने के और भी अच्छे अवसर मिलेंगे। दूसरे दिन कबूतर जब तड़के ही
उड़कर दूर निकल गया तो कौवा अपने टोकरे पर दुबका पड़ा रहा। उस दिन रसोइये ने मछली पकाना आरंभ किया।
पकती मछली की सुगंध से कौवे के मुख में पानी भर भर आता। समय समय पर वह टोकरी के बाहर सिर निकालता और मांस चुराने का मौका तलाशता। एक बार उसने जब देखा कि रसोई घर के रसोइये थोड़ी देर के लिए धूम्रपान के लिए बाहर निकले हुए थे, तब वह उड़ता हुआ नीचे आया और पकते मांस के एक बड़े से टुकड़े पर चोंच मार दी, जिससे हांडी के ऊपर रखा कड़छल नीचे गिर गया। गिरे कड़छल की आवाज़ सुनकर एक रसोइया दौड़ता हुआ नीचे आया और कौवे की चोरी पकड़ ली। उसने तत्काल रसोई घर का गेट बंद कर कौवे को धर दबोचा और बड़ी बेरहमी से उसके पंखों को नोच उसे मिर्च मसालों में लपेटकर बाहर फेंक दिया। थोड़ी ही देर में कौवे के प्राण निकल गए। शाम को कबूतर जब अपने निवास स्थान को लौटा तो उसने कौवे के पंख और मृतदेह को बाहर पड़ा हुआ पाया। उसने तत्काल समझ लिया कि कौवा अपने लोभ का शिकार हो चुका था। कबूतर एक समझदार और दूरदर्शी पक्षी था। वह तत्काल उस स्थान को छोड़ दूसरे स्थान को प्रस्थान कर गया, क्योंकि हर कोई अपने साथियों की मूर्खता के दंड का भागी हो सकता है। प्लीज़ वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।